जो असामयिक घटना हुई है, कैसे घटना हुई, इसकी जिम्मेदारी किसकी है? सीधे सीधे यूपी सरकार की जिम्मेदारी है, मुख्यमंत्री की जिम्मेदारी है, क्योंकि ये बुलडोजर चलवा रहे हैं। बुलडोजर चलवाना कोई एक कानूनी कार्रवाई नहीं है। वर्तमान सरकार जो अन्यायी सरकार है, जो आतंक, खुद आतंक फैला रही है जनता के बीच में, वो सरकार जो है कानून व्यवस्था को खुद अपने हाथ में लेकर के और बुलडोजर चलवा रही है। मंदिर भी तो अवैधानिक तरीके से है। अभी आपको बताऊं, कानूनन वहाँ चले जाइए जहाँ इनका गोरखपुर विश्वविद्यालय बन रहा है इनका निजी, वहाँ जबरिया का लोगों के गए इन्होंने ज़मीन कब्जा कर रखा है। आधी रहरी ले जा, मौसी मौसी कह ले जा, ये देहाती कहावत है। निश्चित रूप से बुलडोजर की मान्यता हमारी जनता में नहीं है। ये अन्याय की सीमा पार कर रहे हैं और जो सरकार तानाशाही करती है, जबरिया करती है, ये सरकार निश्चित रूप से तानाशाही कर रही है, जिसको उत्तर प्रदेश की जनता और भारत की जनता मान्यता नहीं देती है। आप किसी का घर तोड़ोगे तो निश्चित रूप से उसको कष्ट होगा। ये चाहे सीएम हो चाहे पीएम हो, इन लोगों के पास औलाद नहीं है, औलाद की ये लोग कष्ट पीड़ा नहीं जानते हैं।
नमस्कार, मैं अनन्या मिश्रा और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। इस वक्त हमारे साथ कांग्रेस के पूर्व मंत्री मौजूद हैं। हम उनसे ये जानने का प्रयास करेंगे कि जिस तरह से कानपुर में दो माँ और बेटी जलकर राख हो गई हैं और वो भी उनके झोपड़ी पे बुलडोजर चलाया गया है, इसको लेकर इनका क्या विचार है, हम इनसे ये जानने का प्रयास करेंगे कि क्या अब बाबा का बुलडोजर अन्याय की जगह अन्याय का बुलडोजर बन गया, क्या वो मौत का बुलडोजर बन गया? तो सर, सबसे पहले तो आपका हमारे चैनल पे स्वागत है।
आप बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
सर, एक बार अपना नाम पूरा बताइए।
मैं बृज नारायण शर्मा, मैं पूर्व मंत्री कांग्रेस सरकार में रहा हूँ, माननीय नारायण जी तिवारी जी के सरकार में।
जी। जी।
और
सर, मेरा सीधा सवाल ये रहेगा कि कानपुर में जिस तरह से दो माँ और बेटी जलकर राख हुई राख हो गई हैं, तो इसमें किसकी लापरवाही को आप बताना चाहेंगे?
इसमें सरकार सीधे सीधे सरकार की लापरवाही है। यह योगी सरकार की जिम्मेदारी है कि एक जो असामयिक घटना हुई है, कैसे घटना हुई, इसकी जिम्मेदारी किसकी है? सीधे सीधे यूपी सरकार की जिम्मेदारी है, मुख्यमंत्री की जिम्मेदारी है, क्योंकि ये बुलडोजर चलवा रहे हैं। बुलडोजर चलवाना कोई एक कानूनी कार्रवाई नहीं है, ये जबरिया कार्रवाई है। जो काम न्यायपालिका का करना है वो सरकार खुद कर रही है। इसीलिए हमारे यहाँ चार स्तंभ, लोकतंत्र के चार स्तंभ बनाए गए, न्यायपालिका, विधायिका का, फिर आपका ये संसदीय प्रणाली, फिर आपका ये आपका लोकतंत्र का जो चौथा स्तंभ है सबका अलग अलग काम है, अपने अपनी जिम्मेदारी चारों स्तंभ निभाते हैं। लेकिन वर्तमान सरकार जो अन्यायी सरकार है, जो आतंक, खुद आतंक फैला रही है जनता के बीच में, वो सरकार जो है कानून व्यवस्था को खुद अपने हाथ में लेकर के और बुलडोजर चलवा रही है। बुलडोजर चलवाने का कोई प्रक्रिया कानूनी नहीं।
लेकिन बुलडोजर को तो उत्तर प्रदेश में लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं कि बुलडोजर बाबा के नाम से योगी जी फेमस है और बुलडोजर जहाँ जाता है वहाँ न्याय वाला काम करता है, अवैध अवैध कब्जे को हटाता है। और जैसा कि ये जो झोपड़ी है वो अवैध था, जिसकी वजह से बुलडोजर वहाँ चलवाया गया था, इसको लेकर क्या कहेंगे आप?
अवैध था तो बुलडोजर चलाने का कौन सा औचित्य था?
तो बुलडोजर चलेगा तभी तो वो हटेगा।
तो मंदिर पे कौन नहीं चलता है? मंदिर भी तो अवैधानिक तरीके से है। अभी आपको बताऊं, कानूनन वहाँ चले जाइए जहाँ इनका गोरखपुर विश्वविद्यालय बन रहा है इनका निजी, वहाँ जबरिया का लोगों के गए इन्होंने ज़मीन कब्जा कर रखा है, उस पर कब बुलडोजर ये चलाएंगे? मेरी मांग है कि उस ज़मीन पर भी बुलडोजर चलनी चाहिए। योगी सरकार चलाए बुलडोजर। आ, आधी रही ले जा मौसी मौसी कह ले जा, ये देहाती कहावत है। निश्चित रूप से बुलडोजर की मान्यता हमारी जनता में नहीं है। ये अन्याय की सीमा पार कर रहे हैं और जो सरकार तानाशाही करती है, जबरिया करती है, ये सरकार निश्चित रूप से तानाशाही कर रही है, जिसको उत्तर प्रदेश की जनता और भारत की जनता मान्यता नहीं देती है।
खबरों के अनुसार ये भी सुनने में आ रहा है कि जो माँ बेटी जलकर मरी है वो खुद को खुद से आग लगाई है प्रशासन को गलत ठहराने के लिए।
या कोई आप मानोगे कि कोई अपने आप आग लगाएगा? कहीं ना कहीं उसको प्रॉब्लम रहा होगा। आप किसी का घर तोड़ोगे तो निश्चित रूप से उसको कष्ट होगा। ये चाहे सीएम हो चाहे पीएम हो, इन लोगों के पास औलाद नहीं है, औलाद की ये लोग कष्ट पीड़ा नहीं जानते हैं। जेकरे पैर न फटे बेवाई ऊ का जाने पीर पर आई। जो बाल बच्चेदार है वो जानता है कि घर कैसे बनता है। घर बनाने में लोगों के जीवन खप जाते हैं और इनको तोड़ने में चंद मिनट भी नहीं लग रहा है। ये तानाशाही है। मैं इसको कहना चाहूँगा कि जो दोषी हैं उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। ये सरकार असंवेदनशील है और बुलडोजर की मान्यता तो किसी भी हालत में नहीं दी जानी चाहिए, न है।
सर, आप बोल रहे हैं कि योगी मुख्यमंत्री और मुख्यमंत्री योगी जी को और प्रधानमंत्री को कि ये लोग को ना बच्चे हैं ना इन लोग का घर परिवार है, तो ये लोग क्या जानेंगे किसी की पीड़ा। मैं इस पे आपसे बताना चाहूँगी, कहना चाहूँगी कि लोग इन लोगों को ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, इन लोगों के खास करके इसी वजह से कि कि उनका परिवार नहीं है, जिसका परिवार नहीं है वही देश को अच्छे से चला सकता है। विपक्ष का ये भी कहना है, इसको लेकर आप क्या कहेंगे?
देखिए, इनके पास लोक लुभावन नारा है। लोक लुभावन नारे में लोग भ्रमित हैं। असलियत ये है कि अगर लोगों के प्रिय होते तो ये महंगाई पर बात क्यों नहीं करते, बेरोजगारी पर बात क्यों नहीं करते, भ्रष्टाचार पर बात क्यों नहीं करते, नौजवान जिसकी उम्र बीत जा रही है उनको नौकरी नहीं मिल पा रही, इस पर तो ये लोग बहस कराते नहीं हैं। ये लोग केवल राम मंदिर, मस्जिद मस्जिद, पाकिस्तान, हिंदुस्तान, इन सब चीज़ों से पाँच साल दस साल हो गया है, बहुत ज़्यादा दिन ये सरकार अब चलने वाली नहीं है।
नहीं, क्या लग रहा है पीड़ित परिवार को इंसाफ मिलेगा या नहीं मिलेगा?
पीड़ित परिवार को इस सरकार में इंसाफ नाम की कोई चीज़ नहीं है, किसी को भी नहीं। इस सरकार में न कानून नाम की चीज़ है, कानून व्यवस्था लुंज पुंज है, चारों तरफ हाहाकार मचा हुआ, चारों तरफ अफरा तफरी का माहौल है। ये सरकार नियंत्रित करने में एकदम बेनकाब है।
महंगाप है। लेकिन सर इस सरकार को तो लोग बहुत पसंद कर रहे हैं। आप बोल रहे हैं महंगाई है, मंदिर मस्जिद है, पाकिस्तान हिंदुस्तान है, लेकिन फिर भी सरकार इस सरकार को, जनता इस सरकार को बहुत पसंद कर रही है।
पाँच साल तक तो देखा मोदी जी के क्रियाकलाप, योगी जी का क्रियाकलाप, और आज फिर पाँच साल उनकी समीक्षा हो रही है। मैं तो मैं मैं तो टेंपो पर चलता हूँ, मैं बस में चलता हूँ। पहले इनके खिलाफ कोई आवाज़ नहीं उठाता था, आज हर तरफ इनकी बुराई ही बुराई की जनता चर्चा कर रही है। तो कहीं न कहीं परिवर्तन है और परिवर्तन होकर के रहेगा।
परिवर्तन होकर रहेगा। तो ये थे हमारे साथ कांग्रेस के पूर्व मंत्री, जिनका ये कहना है कि योगी की सरकार में इंसाफ नहीं मिलेगा पीड़ित परिवार को। और जहाँ तक खबरें आ रही हैं कि माँ बेटी खुद से आग लगाई इस झोपड़ी में, तो ये बोल रहे हैं कि ये साफ साफ गलत है, कोई खुद से क्यों आग लगाना है और बुलडोजर तो कहीं से मान्य नहीं है। बुलडोजर चला के लोगों को इंसाफ दिलाना, ये पहली बात तो खुद ही बुलडोजर चलाना एक बहुत बड़ा अन्याय है। तो देखते हैं कि उन माँ बेटी को इंसाफ मिलता है कि नहीं मिलता है। इसी के साथ मैं नैना मिश्रा आपसे विदा लेती हूँ। देखते रहिए जनता जंक्शन।